हाय एवरीवन, आप सभी का स्वागत है एक नए वीडियो में। सो दोस्तों इस वीडियो में बात करेंगे एक एम्पलीफायर के बारे में जो कि दोस्तों बीटा थ्री कंपनी की तरफ से आती है और ये दोस्तों हमारी चार चैनल की एम्पलीफायर है। ठीक है दोस्तों, बहुत ही अच्छी एम्पलीफायर आती है चार चैनल में। तो दोस्तों आज मैं आप सभी को इस एम्पलीफायर की डिटेल्स बताऊंगा, स्पेसिफिकेशंस एंड दोस्तों आपको लोड कैलकुलेशन के बारे में बताऊंगा। बताऊंगा दोस्तों कि आप इस एम्पलीफायर पे कितने बेस एंड कितने टॉप लगा के चला सकते हैं चारों चैनल में और कितना ये हमारा एम्पलीफायर आउटपुट निकाल के देता है, फोर ओम में, टू ओम में, एट ओम में कितना आउटपुट निकाल के देता है। तो दोस्तों वीडियो बहुत ही नॉलेजेबल होने वाली है। एंड दोस्तों आपको ये भी बताऊंगा कि दोस्तों इस एम्पलीफायर का क्या प्राइस पड़ने वाला है मार्केट में। तो दोस्तों आपको इस एम्पलीफायर की नॉलेज पूरी मिल जाएगी इस वीडियो में। तो दोस्तों वीडियो को पूरा ज़रूर देखें। चलिए दोस्तों बात कर लेते हैं पहले इस एम्पलीफायर के फ्रंट लुक की। तो दोस्तों आप फ्रंट लुक देख सकते हैं जो कि दोस्तों यहाँ पे बीटा थ्री मेंशन किया गया है, जो कि दोस्तों ये हमारे एम्पलीफायर बीटा थ्री कंपनी की तरफ से आती है। और दोस्तों आपको डी टी आठ सौ चार देखने को मिल जाता है, जो कि दोस्तों ये हमारा एम्पलीफायर का मॉडल नंबर है। और दोस्तों आपको यहाँ पे चार गेन वॉल्यूम्स देखने को मिल जाते हैं, जो कि दोस्तों सभी चैनल के अलग अलग गेन वॉल्यूम्स दिए गए हैं, जो कि दोस्तों इस एम्पलीफायर में केवल हमें गेन वॉल्यूम्स ही देखने को मिलते हैं, बेस मिड वॉल्यूम कोई नहीं देखने को मिलते हैं। और दोस्तों आपको यहाँ पे एक बीटा थ्री का लोगो देखने को मिल जाता है, जो कि दोस्तों बहुत ही अच्छा लगता है। एंड दोस्तों आपको एक ग्रिल्स देखने को मिल जाती है, इसमें दोस्तों कूलिंग फैन लगे होते हैं, इससे हमारी गर्म हवा बाहर आ जाती है और दोस्तों हमारी एम्पलीफायर में कोई प्रॉब्लम नहीं होती है। चलिए अब दोस्तों बात कर लेते हैं इस एम्पलीफायर की स्पेसिफिकेशंस के बारे में। अगर दोस्तों मॉडल नंबर की बात की जाए इस एम्पलीफायर की, जो कि दोस्तों बीटा थ्री कंपनी की तरफ से आते हैं, तो दोस्तों इसका मॉडल नंबर आपको डी टी आठ सौ चार देखने को मिल जाएगा। जब दोस्तों आप एम्पलीफायर को ख़रीदने जाएंगे तो दोस्तों आप मॉडल नंबर बता देंगे तो वो आपको निकाल के ये एम्पलीफायर देगा। दोस्तों ध्यान देना है, आपको ओरिजिनल ही एम्पलीफायर खरीदना है। ठीक है दोस्तों, चलिए अब दोस्तों बात कर लेते हैं इस एम्पलीफायर को फ्रिक्वेंसी रिस्पॉन्स की कि दोस्तों ये हमारे एम्पलीफायर में कितना रिस्पॉन्स मतलब फ्रिक्वेंसी देखने को मिलती है। तो दोस्तों आपको 20 से लेकर बीस हज़ार हर्ट्ज देखने को मिल जाती है इस एम्पलीफायर की फ्रिक्वेंसी, जो कि दोस्तों बहुत ही बेस्ट है, टॉप बेस बहुत ही अच्छा खासा चलेगा इस एम्पलीफायर पे। चलिए अब दोस्तों बात कर लेते हैं इस एम्पलीफायर के डंपिंग फैक्टर की। तो दोस्तों आपको 500 देखने को मिल जाता है इस एम्पलीफायर का डंपिंग फैक्टर। दोस्तों बेस ही इस पर बहुत गजब का चलेगा, चारों चैनल में चलाइएगा बहुत ही अच्छा बेस सुनने को मिलेगा। चलिए अब दोस्तों बात कर लेते हैं इस एम्पलीफायर के पावर सप्लाई की कि दोस्तों हम इसमें एसी करंट कितना दें जो कि दोस्तों एम्पलीफायर भी अच्छा चले, दबे ना, अच्छे से खुल के बजे। तो दोस्तों आप इसमें 220 से लेकर 240 तक इसमें एसी करंट दे सकते हैं, कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है, अच्छे खासा चलेगा। और दोस्तों ये हमारा एम्पलीफायर क्लास डी का आता है, जो कि दोस्तों बेस्ट एम्पलीफायर है। और दोस्तों इस एम्पलीफायर के नेट वेट की बात की जाए तो दोस्तों आपको 24 केजी देखने को मिल जाता है इस एम्पलीफायर का नेट वेट, जो कि दोस्तों बहुत ही हल्का है, खास कोई ज़्यादा वज़न भी नहीं है, अकेले ही आप इसको उठा सकते हैं। चलिए अब दोस्तों बात कर लेते हैं इस एम्पलीफायर के पावर आउटपुट की कि दोस्तों ये हमारा एम्पलीफायर कितने ओम में कितना आउटपुट निकाल के देता है। तो दोस्तों पहले आपको बता दो, ये हमारा एम्पलीफायर टू ओम में काम नहीं करता है। ठीक है दोस्तों, ये हमारा एम्पलीफायर फोर ओम में और एट ओम में काम करता है, टू ओम में काम नहीं करता है। चलिए अब दोस्तों बात कर लेते हैं फोर ओम और एट ओम के आउटपुट की। तो दोस्तों ये हमारा एम्पलीफायर फोर ओम में पच्चीस सौ वाट्स निकाल के आउटपुट देता है पर चैनल, जो कि दोस्तों ये हमारे चार चैनल है। तो दोस्तों चारों चैनल में पच्चीस पच्चीस सौ वाट्स आउटपुट निकाल के देता है फोर ओम में। ठीक है दोस्तों, और एट ओम की बात की जाए तो दोस्तों आपको पंद्रह सौ वाट्स निकाल के ये आउटपुट देता है पर चैनल, चारों चैनल में पंद्रह पंद्रह सौ वाट्स आउटपुट निकाल के देता है एट ओम में। चलिए अब दोस्तों बात कर लेते हैं कि दोस्तों आप फोर ओम में कितने बेस चला सकते हैं, क्योंकि दोस्तों हम इसमें डुअल वाला बेस चलाएंगे यहाँ पे दोस्तों। तो एक हमारा स्पीकर दोस्तों बारह सौ वाट्स का होना चाहिए। एक दोस्तों बेस बन जाता है हमारा चौबीस सौ वाट्स का, एंड हमारा एम्पलीफायर फोर ओम पे दोस्तों पच्चीस सौ वाट्स आउटपुट निकाल के देता है। तो दोस्तों हमारा बेस भी फोर ओम का बन जाता है। तो दोस्तों आप इसमें चौबीस सौ वाट्स बेस स्पीकर लगा के चला सकते हैं, एक चैनल पे बेस अपना चला सकते हैं, अच्छे से चलेगा, कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है। सो हमारे एम्पलीफायर का वाटेज ज़्यादा भी रहेगा तो दोस्तों हमारा बेस खुल के एकदम बजेगा, बेस वाइब्रेशन पंच बहुत ही अच्छा सुनने को मिलेगा। दोस्तों आप चारों चैनल में चौबीस सौ वाट्स का बेस लगा के चला सकते हैं, जो कि दोस्तों आपको बहुत ही अच्छा रिस्पॉन्स सुनने को मिलेगा। चारों चैनल में चलाइए, चौबीस सौ वाट्स का बेस बहुत ही अच्छा रिस्पॉन्स सुनने को मिलेगा। चलिए अब दोस्तों बात कर लेते हैं एट ओम की। तो दोस्तों एट ओम में ये हमारा एम्पलीफायर पंद्रह सौ वाट से आउटपुट निकाल के देता है, जो कि दोस्तों एक हमारा स्पीकर होता है एट ओम का। तो दोस्तों हम इसमें पंद्रह सौ वाट का बेस स्पीकर लगा के चलाएंगे। ठीक है दोस्तों, चारों चैनल में हम पंद्रह पंद्रह सौ वाट का बेस स्पीकर लगा के चलाएंगे, जो कि दोस्तों बहुत ही अच्छा रिस्पॉन्स सुनने को मिलेगा। तो दोस्तों मैंने बताया इस एम्पलीफायर की स्पेसिफिकेशंस के बारे में, लोड कैलकुलेशन के बारे में कि दोस्तों आप इसमें बेस कितने चला सकते हैं। अगर दोस्तों कोई भी चीज़ छूट गई हो तो दोस्तों वीडियो के नीचे कमेंट कर सकते हैं, या आपकी दोस्तों पर्सनल कोई क्वेश्चन हो तो दोस्तों हमारा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरा व्हाट्सअप नंबर मिल जाएगा, वहाँ पे आप दोस्तों मैसेज कर सकते हैं। तो दोस्तों आप बताते हैं आपको इस एम्पलीफायर की प्राइस के बारे में कि मार्केट में दोस्तों इसका क्या प्राइस पड़ेगा। तो अप्रोक्स दोस्तों मैं यहाँ पे लगभग आपको बता रहा हूँ, क्योंकि दोस्तों हर एक मार्केट में प्राइस ऊपर नीचे होता रहता है। यहाँ पे दोस्तों मैं आपको ऑनलाइन ही प्राइस बता रहा हूँ। तो दोस्तों अप्रोक्स आपको पचासी हज़ार से नब्बे हज़ार रुपये में ये एम्पलीफायर मिल जाएगा। महंगा है लेकिन दोस्तों बहुत ही अच्छा एम्पलीफायर, टिकाऊ एम्पलीफायर है, बीटा थ्री कंपनी की तरफ से आता है। तो दोस्तों मैंने आपको सब कुछ बता दिया है, प्राइस, स्पेसिफिकेशन, लोड कैलकुलेशन। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर दोस्तों आप भी इसी तरह के वीडियोस पाना चाहते हैं तो दोस्तों हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले और दोस्तों साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर ले, ताकि जब भी मैं वीडियोस अपलोड करूँ नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचे। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद और वंदे मातरम।